यहाँ पे हमें दिया हुआ है x minus y it is equal to nine and x y it is equal to sixteen. तो हमें यहाँ पे किसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है, x square plus y square की। देखिए यहाँ पे क्या है, x माइनस वाई और यहाँ पे है x square plus y square, ये हमें निकालना है। तो इसका हम क्या कर लेते हैं, स्क्वायर कर लेते हैं, ठीक है ना। तो स्क्वायर करेंगे कहाँ पे, बोथ साइड्स। तो राइट कर लेते हैं स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड्स। क्या राइट करेंगे यहाँ पे, स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड्स, ठीक है। तो इसको ले लेते हैं, दोनों साइड में करेंगे हम square, left hand side and right hand side में। तो x माइनस वाई का होल स्क्वायर और यहाँ पे ये 9 का स्क्वायर, ठीक है। अभी देखिए जो x है इसको हम कंसिडर करेंगे a एंड y को कंसिडर करेंगे क्या, b। तो ये क्या हो गया, a minus b whole square. तो a minus b whole square वाली यहाँ पे आइडेंटिटी यूज करेंगे हम, वो क्या होती है, वो होती है a square plus b square minus two a b, ठीक है। तो आगे देखिए इसमें क्या होगा, यहाँ पे क्या है ए स्क्वायर, तो ए की जगह राइट करेंगे हम कितना, x इसका स्क्वायर, यहाँ पे इसके बाद प्लस बी स्क्वायर, तो बी की जगह राइट करेंगे हम क्या, y इसका स्क्वायर एंड यहाँ पे माइनस टू, ठीक है, ए, ए की जगह क्या राइट करेंगे x एंड बी की जगह राइट करेंगे हम क्या, y। It is equal to यहाँ पे जो राइट हैंड साइड में है वो क्या है, 9 का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा 81। देखिए यहाँ पे कितना हो गया, ये हो गया x square plus y square and यहाँ पे minus two x y, it is equal to eighty one. अब देखिए यहाँ पे जो एक्स वाई है इसकी हमें वैल्यू दी हुई है, क्योंकि हमें तो x square plus y square ही चाहिए ना, जो इसके साथ है उसको हम यहाँ से रिमूव करेंगे। तो किस तरह से रिमूव करना है, एक्स वाई की जो वैल्यू है ये दी हुई है, तो ये क्या हो जाएगा, x square plus y square minus two into sixteen, it is equal to eighty one. तो यहाँ पे आप राइट कर सकते हो x y it is equal to sixteen, ठीक है ना। तो ये देखिए क्या हो जाएगा, x square plus y square minus thirty two it is equal to eighty one, x square plus y square it is equal to eighty one, यहाँ पे माइनस का है उधर से आके हो जाएगा प्लस का, ठीक है ना। तो x square plus y square it is equal to ये क्या हो जाएगा, 2 और 1 3, 8 और 3 11। तो x square plus y square की जो वैल्यू है हमें कितनी मिलेगी, वो मिलेगी 113।